हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज हम लाए हैं बहुत ही यूनिक और क्रिस्पी नाश्ता, जिसे बनाना बिल्कुल आसान है और इसे आप एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाने का मन करेगा। ये हम किचन के ही सामानों से बनाए। तो चलिए फ्रेंड, अब वीडियो स्टार्ट करते हैं क्रिस्पी नाश्ते का।
हेलो फ्रेंड, नमस्कार। तो आज हम जो स्नैक बनाने वाले हैं बहुत ही अच्छा tea time snack. तो यहाँ पे हमें लेना है एक चुकंदर और यहाँ पे हमने धनिया ली है, मिक्सी में डाल दी, इसे पीसना है। थोड़ी सी हम इसमें हरी धनिया डाले हैं, पालक है और जो है इसे कद्दूकस कर लें या फिर आप इसे इसी मिक्सी में पीस लें। इसका हमें थोड़ा सा रस चाहिए जिससे हम स्नैक बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, आगे की वीडियो दिखाते हैं आपको। फ्रेंड, पालक हमने जो पीस ली है ये देखिए, और जो है इसमें हम चुकंदर को कद्दूकस कर लिए हैं। चुकंदर को हम मिक्सी में नहीं पीसे हैं, इसे देखिए इस तरीके से कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसे हम इस तरीके से इसका रस निकाल लेंगे। इस तरीके से इसका रस निकालना है। तो आप इसे कद्दूकस भी कर सकती हैं या मिक्सी में भी पीस सकती हैं। तो हमने इसे पीसा नहीं है, आपको जिस तरीके से आसान लगे वो करना है। उसके लिए चाहिए हमें यहाँ पे थोड़ा सा हम लेंगे ये क्या है उसको बोलते रवा, एक थोड़ा सा रवा लेंगे। थोड़ा सा हम इसी में मैदा डालेंगे। थोड़ा सा चाहिए हमें आटा, एक चम्मच के करीब बेसन डालेंगे। थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे। थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। थोड़ा सा हम इसी में काजू डाल दिए हैं कूट के। तो हमें इसे मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद जो है फ्रेंड, इसे 3 भागों में डिवाइड करना है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे ऑयल लेंगे, जिसे इसका अच्छे से मोन देना है। एक चम्मच के करीब ऑयल लेंगे। इसे मिक्स हो चुका तो हम इसे 3 भागों में बांट देंगे आटे को इस तरीके से। तो हम एक से गूँथेंगे। ये जो चुकंदर का आटा वो था उससे हम गूँथ लेंगे थोड़ा सा आटा इसका। थोड़ा हमें इसका आटा सॉफ्ट ही गूँथना है, जिससे ये थोड़ा सा इसमें जो सूजी पड़ी है तो वो फूलेगी, तो इसलिए थोड़ा गीला आटा गूँथना है। टाइट गूँथेंगे तो बाद में सूजी पड़ी है ना तो वो हो जाएगा। बिना कलर डाले ही देखिए कितना बढ़िया चुकंदर का आटा रेड कलर का गूँथ चुका है। तो हम इसे अब हम पालक का आटा गूँथेंगे। पालक भी आटा अच्छे से गूँथ गया। अब हम सादे पानी से आटा गूँथेंगे। यहाँ पे हमें इस ये आटे को नॉर्मल पानी से, ठंडे पानी से गूँथना है। ये देखिए इस तरीके से। देखिए तीनों आटे हम गूँथ के रख दिए। इन्हें 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, जिससे ये अच्छे से फूल जाए, क्योंकि इसमें सूजी पड़ी हुई है तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा आटा हमारा 10 मिनट बाद। फिर हम आपको आगे की रेसिपी बताते हैं।
ये देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा आटा रेडी हो चुका है। 10-20 मिनट हो चुके हैं रखे हुए। अब हम इससे अच्छा सा स्नैक बनाएंगे। फ्रेंड, इस तरीके से हमें एक चम्मच लेना है चाउमीन वाला। ये देखिए, तो इस पर थोड़ा सा हम इस तरीके से तेल लगाएंगे और हम ये इतनी छोटी एक लोई लेंगे और इस तरीके से इस पर फैला देनी है। इस तरीके से बहुत अच्छा स्नैक्स बनता है स्नैक्स। ये देखिए, इस तरीके से सारे सांचे पे फैला दिए हैं। अब फिर हमें इस तरीके से इसे फोल्ड करना है, इस तरीके से, इस तरीके से। ये देखिए कितना अच्छा डिज़ाइन बन के रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड, इसे ज़रूर बनाना एक बार। इतना आप इसे, इसमें कोई ऐसे सामान भी नहीं लगती जो आपके किचन में ना मिले। हमने किचन के ही सामानों से इसे बनाया है, तो आप भी ट्राई करना, बहुत अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत क्रिस्पी होता है। इसे आप बना के फ्रिज में रख दिए, सुबह फ्राई कर लीजिए, तब भी ये बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी डिज़ाइन बन के रेडी हो चुकी है। तो इसे बनाना इतना इजी है कि आप तुरंत बना सकती हैं। कोई भी काम कर रही हैं, 10 मिनट में, 5 मिनट में इसे तैयार करके आप फटाफट रेडी करके बना सकती हैं। तो फ्रेंड, इसे ज़रूर बनाना, एक बार ट्राई करना। इसी तरीके से सारे स्नैक्स हम बना लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छी डिज़ाइन बन रही है। अगर तेल आपको लगे कि इस पर थोड़ा तेल और लगाना है तो इस तरीके से तेल लगा लेना। आप इसे 2-3 डिज़ाइनों में भी बना सकती हैं। ये देखिए, हम उसकी 2 डिज़ाइनें बताएंगे आपको। थोड़ा सा लेंगे ये आटा, थोड़ा सा ये चुकंदर वाला आटा, इस तरीके से मिला के आप इस तरीके से इसकी 2 डिज़ाइन भी बना सकती हैं। ये देखिए 2 डिज़ाइन में बन के रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड, इसी तरीके से सारे स्नैक्स बनाने हैं हमें। ये देखिए कितने अच्छे स्नैक्स बन के रेडी हो चुके हैं। ये देखिए कितनी अच्छी डिज़ाइन भी लग रही है। इन्हें बनाना इतना आसान है कि आप फटाफट बना सकती हैं। तो बनाने में कोई टाइम भी नहीं लगता है और ज़्यादा मटेरियल भी नहीं लगता है। किचन के सामानों से ही हमने इसे बनाया है। तो फ्रेंड, इसे बनाना आप ज़रूर बना के खाना, बहुत टेस्टी भी लगते हैं खाने में। तो अब इन्हें हम तलने के लिए चलते हैं।
पे हम कढ़ाई चढ़ा दी, इसमें तेल डाल दिए हैं रिफाइंड। तो हम इसमें डाल देंगे। इसकी आंच एकदम स्लो रखनी है जिससे आराम से पकें धीरे धीरे, क्योंकि अगर आप तेज़ आंच पे पकाएंगे तो ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं बन पाएंगे। इसलिए हमें इनकी आंच एकदम स्लो रखनी है और एकदम स्लो स्लो इन्हें पकाना है। देखिए दोस्तों, इसे हम कम से कम 10 मिनट तक पका लिए हैं। स्लो आंच पे 8 से 10 मिनट लग गए हैं। तो कितना क्रिस्पी नाश्ता बन के रेडी हो चुका है। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, और अगर आपने इसे बना के किसी को खिला दे तो वो ये नहीं सोचेगा कि आपने इसे घर पे बनाया, ये सोचेगा कि आपने इसे मार्केट से लाया होगा, क्योंकि ये इतना अच्छा टेस्टी नाश्ता है, दिखने में भी इतना अच्छा लगता है। तो अब इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
फ्रेंड कितना अच्छा नाश्ता बन के रेडी हो चुका है, इतना कुरकुरा है ये देखिए, ये आवाज़ आ रही cut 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 के, क्योंकि ये अच्छा सा कुरकुरा भुन चुका है। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर बनाना और हमारा वीडियो और अगर रेसिपी या स्नैक्स पसंद आया आपको तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बटन ओपन कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंचते रहे इसी तरीके की रेसिपी की। तो दूसरे वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में आपको हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। और हमारा वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का धन्यवाद।